हलो दोस्तों देपक किचं में आपका स्वागत है। इसे तरह मेरे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब केजे है और वीडियो सेर केजेaison ठीक सुरू करते हैं आजके डिस। हलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे चाउल फ्राइब, चाउल फ्राइब लिए यह टमाटा, एक प्यास, दो सिमला मिर्च, एक नेबू, और मिर्च प्याज को हम बारिक कट कर लेंगे, प्याज को अच्छे से हमने बारिक स्लाइस काट कर लेना है मिर्च को हमने राउंड सेप में बारिक कट कर लेना है मिर्च हमने मोटे मिर्च लिये, सिमला मिर्च को कट कर लेंगे, सिमला मिर्च सारे बीज हम अलग निकाल देंगे बीज हमें नहीं शाहिए सिमला मिर्च के बड़े-बड़े पीसेस कट कर लेंगे नीबो को दो इस्वे में कट कर लेंगे साथ में टमाटर को अच्छे काट लेंगे टमाटर की पूच होता है उसे हम निकाल देंगे और बारिक स्लाइस टमाटर के कट कर लेंगे स्लाइस कने बाद चोटे-चोटे पीसेस में टमाटर को कट कर लेंगे साथ में काट लेंगे धनिया हरी धनिया को हम इदना बारिक स्लाइस काट लेंगे हम देखे जैसे कि हमारे पास सारे चीजों को चोटे चोटे पीस में कट करके रख लिए है एक प्लेट में कडाई में डालेंगे हम दो बड़ी चमस रिफाइन ओयल डालने के बार डालेंगे एक चमस अर्सो साथ में जालेंगे जीरा अच्छे से गरम होने देंगे गरम होने बार डालेंगे नट्स प्लेट डालने के बाद कुछ देद गरम होने देंगे सांथ में डाल देंगे हम प्याज बारीक श्लाइस किये देंगे जाए में देंगे और हरी मिर्च अरे बारेक बारेक अच्छी के नट्स दा देंगे साथ में डाल देंगे हल्दी धनिया पाउडर और डालेंगे जीरा पाउडर सभी को अच्छे से भून लेंगे यह हमारी सारे मसाले भून चुके हुए और साथ में नमक उसके उपर में अब चाओल को डाल देंगे अब चाओल दाल चुके हैं चाओल दालने के बार अच्छे सामय उसे मिक्स करेंगे बार मिक्स करें जब तक पूरा मिक्स ना हो जाए सारे सब्जी वेजिटेबल उसमें एक साथ मिक्स हो जाए कारिम को टामाटा करें गयाえ सिरा अफिर अजी है करें आपिर जैसे मिंक्स करेंगा क्लध चेंज हो जाएगा कि गरं होने अक बहुत आप टाम दीरी जासरी होने को युलिक अफिर है ताकि टमाटर का ख़्यार हो कच्चा पन दखने हो कि अप अग्रेद हो अभल झाल अग्रेट तष्ट्ट पर ने वाले चांड विडियो तैयार है अपके सब्सक्राइब किजिए हुद अब इसे तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चानल को सबस्क्राइब कीजिए वेडियो सेयर कीजे थेंक यू